हेलो एवरीवन, मेरा नाम है शिवानी एंड एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। अब तक तो आप समझ ही गए होंगे कि हम किस टॉपिक पर बात करने वाले हैं। वैसे तो पक्का ही समझ गए होंगे, लेकिन अगर कोई नहीं समझ पाया है तो मैं बता देती हूँ कि आज हम Solan के बारे में बात करने वाले हैं। तो चलिए अब बिना देर किए शुरू करते हैं। Solan Himachal Pradesh का जिला है। Solan जिले का अपना इतिहास है और Solan जिले का इतिहास बहुत ही इंटरेस्टिंग है। इस शहर को मशरूम सिटी के नाम से भी जाना जाता है। मशरूम उत्पादन Solan से दो किलोमीटर दूर चंबा घाट में किया जाता है। Solan का नाम माता सुलिनी के नाम पर पड़ा है। यहाँ राज्य स्तरीय सुलिनी मेला वर्ष में एक बार लगता है। प्रसिद्ध पांडव गुफा Solan के करोल पहाड़ी के आंचल में बसी है। मान्यता है कि यह पांडवों के समय में लाक्षागृह के नीचे बनाई गई थी। Solan जिला Himachal Pradesh के दक्षिण पश्चिम भाग में स्थित है। Solan जिले के पूर्व में शिमला, पश्चिम में पंजाब, उत्तर में बिलासपुर और मंडी तथा दक्षिण में सिरमौर और हरियाणा की सीमाएं लगती हैं। अब Solan जिला के इतिहास के बारे में बात करते हैं। Solan जिला शिमला पहाड़ी की रियासतों का हिस्सा है, जिसमें बाघल 120 वर्ग मील, महलोग 49 वर्ग मील, वघाट 33 वर्ग मील, कुठाड़ 20 वर्ग वर्ग मील, मांगल 14 वर्ग मील, कुनिहार 7 वर्ग मील और भेजा 5 वर्ग मील शामिल है। इन सात पहाड़ी रियासतों को मिलाकर 15 अप्रैल 1948 ईस्वी में Solan और अर्की तहसील का गठन किया गया, जो कि महासू जिले की तहसील थी। इन सात पहाड़ी रियासतों के अलावा हंडूर दो सौ छिहत्तर वर्ग मील रियासत को उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी Himachal Pradesh में मिलाया गया। हंडूर रियासत को छोड़कर बाकी सभी सात रियासतें सतारह सौ नब्बे तक बिलासपुर रियासत को वार्षिक लगान देती थी। मंगाल रियासत तो सतारह सौ नब्बे ईस्वी के बाद वार्षिक लगान बिलासपुर राज्य को देती रही। Solan जिले का इतिहास कहता है कि ये रियासत 1803 से लेकर 1815 तक गोरखायों के अत्याचार का भाग रहा है। Solan जिले के पहाड़ी राजाओं ने मिलकर इस जिले को गोरखायों से आज़ाद करवाया था, पर ऐसा उन्होंने ब्रिटिश सरकार के सहायता से किया था। 1815 में ब्रिटिश सरकार ने कुछ हिस्सा पहाड़ी राजाओं को दे दिया था। ये जिला क्षेत्रफल और जनसंख्या में कम होने के कारण शिमला जिले के अंदर था, अर्थात शिमला जिले का हिस्सा था।
Solan जिले का निर्माण 1972 में Himachal Pradesh के अपने जिलों के विलय से हुआ है। तहसील नालागढ़ आज़ादी से पहले पटियाला राज्य का हिस्सा था। 1956 में राज्यों के पुनर्गठन तक Solan जिला पंजाब का हिस्सा था। जब 1972 में Himachal Pradesh के जिलों का पुनर्गठन हुआ, तब शिमला जिले की कुछ तहसीलों और कांगड़ा जिले की कुछ तहसीलों को मिलाकर इस जिले का निर्माण हुआ था। इस जिले का इतिहास राजपूत वंश के बसंतपाल या हरिचंद पाल से भी जोड़ा जाता है। Solan जिला गोरखायों के समय एक छावनी के रूप में विकसित था। तो इस वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो में हम Solan की रियासतों के बारे में पढ़ेंगे। अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको मेरी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके।